सभी बच्चों का स्वागत है। आज मैं आप लोग को वर्ग अष्टम पाठ छः BIJYAI VAYANJAK AUR SHAVASHAMIKAYAI का प्रश्नावली छः दशमलव दो बताने जा रहा हूँ। छः दशमलव दो में गुना है, BIJYAI VAYANJAK का गुना गुणनफल, यानी एक पद का एक पद से गुणनफल, एक पद का द्विपद से गुणनफल, एक पद का त्रिपद से गुणनफल, इस तरह का सवाल इसमें है। तो हम चलते हैं सवाल से। पहला सवाल जो है हम बोर्ड पे लिख के रखे हैं, दिए गए युग, युग्मों को गुना कीजिए। यहाँ एक पद का एक पद से गुणनफल है, तो अगर इस तरह का गुणनफल है तो क्या करते हैं, थ्री पी, जैसे पहला सवाल है ए में थ्री पी और टू क्यू को गुना करना है, तो गुना का चिन्ह दीजिए टू क्यू, संख्या को संख्या से गुना कर देंगे तो तीन दूनी छः हो जाएगा, और पी और क्यू इस तरह से लिख देंगे। एक पद में इस तरह से गुना करेंगे। जैसे इसमें दूसरा में है सेवन ए स्क्वायर गुना माइनस तीन ए, तो सात को माइनस तीन से गुना कीजिएगा तो माइनस इक्कीस आएगा। ए स्क्वायर, ए यहाँ दो और एक ठो एक और बढ़ गया तो यहाँ ए का घात तीन हो जाएगा। जब BIJYAI VAYANJAK का जो अचर चर का जब संख्या बदल बढ़ता है तो उसमें घात का संख्या हम लोग बढ़ाते हैं। जैसे दो और एक मिलके तीन, ये हम पिछले पाठ में भी पढ़ाए थे। यहाँ सी में देखिएगा आपका है फाइव एन एम को गुना करना है टू एम एन से, तो संख्या को गुना कीजिएगा पाँच दूनी दस, एन कट हो गया, एन एक और एक दो, दो एन हो गया यानी एन का घात दो, और एम यहाँ पर एक ठो और इसमें भी एक है तो एक और एक मिलके हो जाएगा दो। इस तरह से एक पद का एक पद से एक पदी गुणनफल इस तरह से करेंगे। अब यहाँ है एक पद है इधर और यहाँ पर दो पद है, तो इसको गुना कैसे करते हैं, इसको हम लोग पहले ऐसे लिखेंगे एम स्क्वायर गुना एम प्लस एन, आप इसको लिखे, फिर इसको एक बार इससे गुना करेंगे, फिर इसको एक बार इससे करेंगे, तो इसको एम स्क्वायर गुना एम प्लस यहाँ जो चिन्ह रहेगा वही रहेगा, और फिर एम स्क्वायर गुना एन हो जाएगा। तो ये दो और एक ये हो जाएगा इसका घात तीन जोड़ एम स्क्वायर एन। यहाँ एम स्क्वायर एन लिखेंगे क्योंकि एम और एन अलग अलग चर है इसलिए उसको अलग रखेंगे। फिर उसी तरह से ये दो पद का है तो क्या करेंगे, माइनस वाई गुना x square plus y square, इसको एक बार इससे गुना करेंगे, फिर माइनस वाई को इससे करेंगे, तो माइनस वाई गुना x square plus minus y गुना वाई स्क्वायर। तो इस तरह से आप कीजिएगा। तो माइनस वाई को एक्स स्क्वायर से गुना कीजिएगा तो हम लोग एक्स के बाद वाई आता है तो पहले एक्स लिखेंगे, एक्स स्क्वायर वाई, ये प्लस माइनस माइनस चिन्ह बदल जाएगा गुना होने से, और वाई एक और दो तीन हो गया यानी घात तीन हो जाएगा इस तरह से।
एफ में आपका है एल स्क्वायर गुना L square minus M square. यहाँ भी वही काम करेंगे, एल स्क्वायर को एल स्क्वायर से एक बार गुना करेंगे, फिर एल स्क्वायर को एम स्क्वायर से, बीच में जो चिन्ह है वो रहेगा, तो इसका हो जाएगा एल स्क्वायर गुना एल स्क्वायर और माइनस एल स्क्वायर गुना एम स्क्वायर। एल यहाँ दो गो और दो गो, तो एल टोटल क्या गो हो गया, चार गो, कुल एल चार गो, चार लिख देंगे घात। और यहाँ एल और एम अलग अलग चर है, इसीलिए बदलेगा नहीं, जैसे का वैसे लिखा जाएगा। दूसरा प्रश्न हम बोर्ड पर फिर बना लिखते हैं, उसके बाद हम बताएंगे। दो नंबर प्रश्न है, नीचे सारणी में कुछ आयतों की लंबाई और चौड़ाई दी गई है, आयतों का क्षेत्रफल ज्ञात कर सारणी को पूरा कीजिए। ये सारणी दिया हुआ है, टेबल आपका दिया हुआ है, ये दिया हुआ है, पांच सवाल इसमें है, लंबाई चौड़ाई दिया हुआ है, आयत का क्षेत्रफल निकालना है। तो हम जानते हैं आयत का क्षेत्रफल बराबर होता है लंबाई गुना चौड़ाई। तो पहला में है अगर लंबाई टू ए है और चौड़ाई थ्री बी, तो आयत का क्षेत्रफल लंबाई गुना चौड़ाई, तो लंबाई आपका कितना हो गया टू ए गुना थ्री बी, आसानी से आप गुना कर सकते हैं, तीन दूना छः, संख्या हो जाएगा छः, ए और बी तो ए बी हो जाएगा। दूसरा है थ्री एक्स स्क्वायर वाई और चौड़ाई है एक्स वाई, तो हम लोग क्या करेंगे लंबाई गुना चौड़ाई यानी थ्री एक्स स्क्वायर वाई गुना एक्स वाई। अब देखिए यहाँ संख्या तो नहीं है तो तीन के तीन, एक्स यहाँ दो ठो और एक ठो तीन, दो गो तीन गो हो जाएगा, यानी एक्स का घात तीन हो जाएगा और वाई का घात एक और एक दो हो जाएगा। आप इसको एक बार ऐसे भी लिख सकते हैं, अगर लिखना है तो दो प्लस एक और एक प्लस एक, यानी कि तीन एक्स का घात तीन वाई का घात दो। ऐसे भी लिख सकते हैं कि कैसे सर ये बढ़ा कैसे दिए, तो भाई दो यहाँ एक्स था और एक एक्स ये, तो दो और एक तीन, इसको ऐसे कर सकते हैं आप लोग। फिर यहाँ पर देखिए कि लंबाई है फाइव एल एम और चौड़ाई एल माइनस टू, यानी यहाँ एक पद का गुना द्विपद से है। तो ये वाला अभी तुरंत हम आपको सिखलाए कि कैसे गुना करना है एक पद का द्विपद से। एक बार इसको इससे गुना कीजिएगा तो कितना हो जाएगा, फाइव एल का मान एक प्लस एक और एम माइनस, माइनस का चिन्ह पाँच दूनी दस एल एम, यानी ये हो जाएगा कितना, घात बदल के हो जाएगा दो। फिर है ये लंबाई दिया हुआ seven A square B square और चौड़ाई थ्री सी स्क्वायर, तो ये हो जाएगा seven A square B square Guna three C square. हम लोग बीजगणित में गुना का ये वाला चिन्ह नहीं देते हैं क्योंकि ये एक्स का हम लोग x के रूप में चर लिखते हैं, इसीलिए यहाँ गुना डॉट का प्रयोग ही हम लोग करते हैं। तो ये बिंदु का अर्थ हुआ गुना, तो सात तिया इक्कीस, ए ए अब नहीं है, एक ही जगह है तो ए स्क्वायर, बी नहीं है तो बी स्क्वायर और सी स्क्वायर, इस तरह से। फिर पांचवा प्रश्न है, लंबाई x प्लस वाई और चौड़ाई टू वाई, यानी x प्लस वाई गुना टू वाई, इस तरह से गुना करना है। तो लम इसको टू वाई को एक बार x से गुना करेंगे और फिर y को टू वाई से करेंगे, तो ये हो जाएगा क्या, टू, इसमें संख्या नहीं है तो टू हो जाएगा एक्स वाई, और फिर इसको इससे गुना कीजिएगा तो प्लस टू और y एक ठो यहाँ और एक ठो यहाँ, तो हो जाएगा y का घात दो। इस तरह से दूसरा प्रश्न आप क्षेत्रफल निकालने का सवाल अगर लंबाई चौड़ाई दिया रहते ऐसे, अगर मान लेते हैं आयत का क्षेत्रफल होता और कहता कि क्षेत्र निकालिए, जैसे कि आपको दिया रहता भुजा, तो उसको दो बार गुना कर देते, ठीक है। तो अब तीसरा प्रश्न हम बोर्ड पे लिखने लिखते हैं, फिर बताते हैं। प्रश्न संख्या तीन है, गुणनफल ज्ञात कीजिए। गुणनफल ज्ञात कीजिए और इसमें देख सकते हैं कि द्विपद का गुणनफल द्विपद के साथ है। तो इसमें दो विधि है, एक विधि तो जो अभी हम बताए उसके जरिए भी कर सकते हैं। कैसे, तो पहला सवाल है ए प्लस टू को गुना करना है ए माइनस टू से, तो एक बार ए को गुना कर देंगे इससे और इससे, और फिर टू को भी गुना करेंगे एक बार इससे और इससे। तो एक विधि ये था, और दूसरा है स्तंभ विधि, ऐसे लिख के ए प्लस टू और ए माइनस टू इस तरह से लिख के। तो हम दोनों विधि से आपको सवाल बता रहे हैं इसलिए ताकि आपको सुविधा हो और आप समझ सकते हैं। तो पहला सवाल को हम बना रहे हैं यहाँ पे, इसको ध्यान से देखिएगा। तो ए प्लस टू वितरण विधि से गुना ए माइनस टू, तो एक बार क्या करेंगे, ए को गुना करेंगे ए माइनस टू से, ए को इस पूरा से करेंगे, फिर प्लस टू को करेंगे ए माइनस टू से पूरा, एक बार इससे पूरा को और एक बार इससे पूरा को, इस तरह से आप कीजिएगा। तो फिर इसमें क्या होगा, एक बार इसको इससे गुना करेंगे और एक बार इससे इसको करेंगे, ए को करेंगे पहला चर से और फिर ए को ही दूसरा चर से, अपने दो पद को, प्रथम पद और दूसरा पद, दोनों पद से गुना करेंगे। मैंने ये, ये फिर से हम इसको मिटा के लिखते हैं, फिर से आप समझिएगा। A plus two A minus two, इसका पहला पद से ये पूरा द्विपद को गुना करेंगे और इसका दूसरा पद से ही पूरा को करेंगे, यानी कि ए को गुना करेंगे ए माइनस टू से और प्लस टू को गुना करेंगे ए माइनस टू से। फिर अब क्या देख रहे हैं, ये एक पद ही का गुना आ गया द्विपद से, तो एक पद का द्विपद से गुना थे, पहला पद से ही सबको गुना करेंगे इस तरह से, और फिर इसका भी पहला पद से इस तरह से गुना करेंगे, प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, दो गुना दो। अब क्या करेंगे, अब इसको सजाएंगे, ए गुना ए कितना हो जाएगा, ए का घात दो माइनस टू ए प्लस टू ए और माइनस चार, तो ये कट जाएगा, टू ए दो, टू ए प्लस में है और टू ए माइनस में है, तो ये कैंसिल हो जाएगा, तो आपका उत्तर हो जाएगा ए स्क्वायर माइनस चार। ये था वितरण विधि। दूसरा विधि जो हम बोल रहे थे स्तंभ विधि, इस तरह से A plus two A minus two आप इसमें लिखिए। हम लोग संख्या का गुना में क्या करते थे, इकाई अंक से गुना करना शुरू करते थे। यहाँ इकाई से नहीं करेंगे हम लोग, इधर बाईं हाथ से लेंगे। ए का ए से गुना करेंगे तो ए स्क्वायर होगा, फिर ए को टू से गुना कीजिएगा तो टू ए होगा। पहला इससे गुना करके ये काम खत्म। फिर अब बचा माइनस दो, माइनस दो से इसको गुना कीजिएगा तो माइनस टू ए होगा, फिर माइनस टू को प्लस टू से कीजिएगा तो माइनस फोर होगा। इसके बाद क्या करेंगे, हम जोड़ देंगे, जोड़िएगा तो ए स्क्वायर हो जाएगा। ये टू ए में माइनस टू ए कैंसिल हो गया, खत्म हो गया, शून्य हो गया, माइनस चार। अब आपको ये फैसला करना है कि कौन सा विधि बनाना है। ऐसे आप दोनों विधि को सीख लीजिए, क्योंकि ये कभी-कभी जो है आपको लिखा हुआ रहता है कि स्तंभ विधि से बनाए, वितरण विधि से बनाए, तो आपका दोनों विधि हम बता दिए। आप इसको नोट कीजिए। हम सेकंड क्वेश्चन बताते हैं। सेकंड क्वेश्चन में है L M L minus M और two L square minus L. तो इसको इस तरह से लिखिए, L minus M two L square minus three M square. हम बना रहे हैं स्तंभ विधि से। इसको इससे गुना कीजिएगा तो टू एल का घात दो और एक और एल हो गया तो घात तीन हो जाएगा। फिर इसको इससे गुना कीजिए तो minus two L square M. अब क्या होगा कि इसको इससे गुना करेंगे तो माइनस ही होगा, क्योंकि माइनस और यहाँ प्लस है तो माइनस तीन तीन होगा। यहाँ हो जाएगा एम स्क्वायर एल और इसको इससे गुना कीजिए तो माइनस माइनस प्लस और ये हो जाएगा तीन एम का घात तीन। अब हम लोग इसको जोड़ देंगे, जोड़िएगा तो ये हो जाएगा टू एल क्यूब माइनस, ये अलग है, दोनों अलग है, समान नहीं है, असमान चर है ये। एल स्क्वायर है एम और यहाँ पर एम स्क्वायर एल, ये दोनों अलग है, तो इसको हम लोग अलग अलग लिखेंगे, two L square M minus three M square L plus three M square. ये आपस में जुटेगा घटेगा नहीं, क्योंकि समान पद नहीं है, वो अलग अलग पद है, इसलिए वो जोड़ घटा आपस में नहीं होगा। तो इस तरह से लिखेंगे। फिर आपका सी नंबर में देखिएगा, ये है X Y plus Y Z को एक्स माइनस वाई से, तो इस तरह से लिखिएगा। तो एक्स यहाँ गुना कीजिएगा तो एक्स स्क्वायर वाई, फिर इसको इससे गुना कीजिएगा तो प्लस एक्स वाई जेड, इसको इससे गुना कीजिएगा तो माइनस एक्स वाई स्क्वायर, और इसको इससे गुना कीजिएगा तो माइनस वाई स्क्वायर जेड, ये वाई स्क्वायर जेड आ जाएगा।
अब जोड़ दीजिए, ये एक्स स्क्वायर वाई, यहाँ पर एक्स वाई स्क्वायर नहीं है, ये वाई स्क्वायर, तो सब जो है जैसे का वैसे नीचे उतर जाए, कोई जोड़ घटा नहीं हुआ, समान पद इसमें नहीं है। इस तरह से बनाएंगे। फिर जो है डी, डी में आपका है two A plus three B और A square plus two A B plus B square. तो यहाँ दो पद, इसमें दो पद है और इसमें त्रिपद है, तो त्रिपद को ऊपर लिखिए, उसके बाद द्विपद से गुना करना है। ऐसे एक बार इस पद से तीनों को गुना करेंगे तो टू ए स्क्वायर गुना करेंगे तो टू ए का घात तीन, फिर इसको इससे गुना कीजिएगा तो प्लस दो दूनी चार ए का घात स्क्वायर हो जाएगा, दो हो जाएगा और बी प्लस इसको इससे गुना कीजिएगा तो टू ए बी स्क्वायर। अब क्या करना है, ये देखिए इस पद से इस गुना करेंगे अब सब तीनों पद को, तो थ्री ए स्क्वायर बी, ये इसको इससे गुना कीजिएगा तो थ्री ए स्क्वायर बी। अब ए स्क्वायर बी इस पद के नीचे देखिए ये ए स्क्वायर बी है और जो गुना कीजिएगा वो भी आएगा थ्री ए स्क्वायर बी। समान पद के नीचे लिखेंगे तो जोड़ने या घटा करने में आपको आसानी होगी, तो उसके नीचे लिखेंगे। फिर इसको इससे गुना कीजिएगा तो आएगा छः ए बी स्क्वायर, छः A B, A B square वाला पद यहाँ है तो इसके नीचे लिखेंगे छः ए बी स्क्वायर। फिर इसको इससे गुना कीजिएगा तो आएगा तीन बी क्यूब। अब क्या देख करना है, अब जोड़ देना है, तो जोड़ दिया, इसके नीचे कोई पद नहीं है, इसका अलग है, ये पद समान पद है तो ये जुड़ जाएगा seven A square B plus ये जुट जाएगा तो आठ ए बी स्क्वायर प्लस तीन बी स्क्वायर। इस तरह से आप एक द्विपद का द्विपद से गुना करेंगे। इसका जो है ये डी था, ई नंबर हम लिख रहे हैं बोर्ड पे, ई नंबर में दिया है सवाल, ई नंबर का सवाल आपका बुक में दिया हुआ है, देखिए आप भी और बनाने की कोशिश कीजिए, हम तब तक लिखते हैं इसको। तो ई में है आपका three by four A square, तीन बटे चार ए स्क्वायर प्लस तीन बी स्क्वायर को गुना करना है चार गुने ए स्क्वायर माइनस टू बट दो बटे तीन बी स्क्वायर, इससे इस दोनों को आपस में गुना करना है। तो इस तरह से गुना करना है तो क्या करेंगे, पहले इसको इससे गुना कर लेंगे, गुना कर लीजिएगा, ये ब्रैकेट के अंदर है, इसको इससे गुना करना है तो इसको लिख लीजिए तीन बटे चार ए स्क्वायर प्लस तीन बी स्क्वायर, ठीक है। या इसको हम लोग वितरण विधि से लिखिएगा तो और आसान हो जाएगा। आसान पहले तो इसको हम लोग लिख लेंगे इस तरह से, चार ए स्क्वायर, ये चार को इससे गुना करें, चार ए स्क्वायर प्लस ये चार दूनी आठ बटे तीन बी स्क्वायर। अब इसको इससे गुना कीजिएगा तो तीन बटे चार ए स्क्वायर गुना चार ए स्क्वायर, इसको एक बार पूरा से गुना करेंगे, ठीक है। फिर ये हो जाएगा प्लस माइनस माइनस तीन बटे चार ए स्क्वायर गुना आठ बटे तीन बी स्क्वायर। फिर अब इससे जो है पूरा को गुना कीजिएगा तो प्लस तीन बी स्क्वायर गुना चार ए स्क्वायर और माइनस तीन बी स्क्वायर गुना आठ बटे तीन बी स्क्वायर। अब गुना कीजिए, ये चार चार कट जाएगा, ये चार दूनी आठ कट गया, तीन तीन कट गया, यहाँ तीन तीन कट गया, तो क्या बचेगा हमारा, यहाँ बचा तीन ए स्क्वायर, ए का घात दो और दो चार ए हो गया, माइनस यहाँ पर बचा दो ए स्क्वायर बी स्क्वायर, यहाँ पर होगा तीन चौका बारह ए स्क्वायर बी स्क्वायर और यहाँ हो गया माइनस आठ बी के घात चार। अब एक लाइन और, ये देखिए समान पद है तो ये लिखाएगा तीन ए के घात चार, बारह में दो घट जाएगा तो बचेगा प्लस दस A square B square minus आठ बी के घात चार। ये इस तरह से सवाल आप बनाइएगा। ई नंबर, एफ नंबर हम लिख रहे हैं इधर, आप इसका प्रैक्टिस एक दो बार करते रहिए घर में, एक दो बार आप प्रैक्टिस कर लीजिएगा तो सवाल जो है आसान हो जाएगी आपके लिए, बहुत आसानी से बनने लगेगा। दोनों विधि बनाइए, इससे और अच्छा होगा। एफ नंबर है P square minus Q square और P square plus Q square, इसको गुना करना है। आप इसको पहले इससे इससे कीजिएगा तो पी का घात चार minus P square Q square, फिर क्यू स्क्वायर से कीजिएगा तो ये हो जाएगा plus P square Q square और प्लस माइनस माइनस क्यू का घात चार, ये सब कट जाना चाहिए, दोनों प्लस माइनस में है तो पी स्क्वायर पी के घात चार माइनस क्यू के घात चार। इस तरह से आपका जो है तीन नंबर प्रश्न समाप्त होता है। आप एक नम-, एक नंबर, दो नंबर और तीन नंबर जहाँ तक हम इस video में पढ़ाएँ, घर में बैठ के रिवाइज कीजिए, रिवाइज कीजिए और प्रैक्टिस अधिक से अधिक कीजिए ताकि सवाल बनाने में कठिनाई ना हो। और कहीं कठिनाई होती है तो आप हमसे पूछिए। मेरे video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और channel को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you.